नमस्कार, आप देख रहे हैं Real Express. देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं शालिनी आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे, लेकिन मुख्य समाचार की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मेरा बेटा नहीं मांगेगा माफी क्योंकि सलमान खान को मिल रही धमकियों पर सलीम खान ने क्या कहा। तमिल गान में द्रविड़ शब्द छूटा तो भड़के सीएम स्टालिन, कहा राज्यपाल पद रहने के योग्य नहीं, केंद्र से की हटाने की मांग। फिर मिली विमान को बम से उड़ाने की धमकी, दिल्ली से लंदन जा रहे विस्तारा की फ्लाइट की फ्रैंकफर्ट में इमरजेंसी लैंडिंग। पीएम मोदी आज करेंगे कर्मयोगी सप्ताह का शुभारंभ, सेमिनार और कार्यशालाओं का होगा आयोजन। डॉलर पर निर्भरता घटाने के एजेंडे पर भारत खोलेंगे अपने पत्ते, पीएम मोदी के संबोधन में यह रहेगा मुख्य मुद्दा। ये तो थी सुर्खियां, आप चलते हैं बड़ी खबरों की ओर। बाबा सिद्दीकी की मौत के बाद सलमान खान की सुरक्षा काफी बढ़ा दी गई है। दरअसल बाबा सिद्दीकी की मौत की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने ली है। बिश्नोई गैंग ने एक सोशल मीडिया हैंडल पर पोस्ट लिखते हुए कहा है कि वो जो भी सलमान खान के साथ खड़ा होगा उसे अपने अंजाम के बारे में पता रहना चाहिए। तमिलनाडु में हिंदी महासम्मान समारोह के दौरान एक राज्य के कार्यक्रम में गायकों ने राज्य गान गाया, मगर गीत से एक वाक्य गायब था। इस पर राजनीतिक हंगामा शुरू हो गया। तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन ने राज्यपाल की आलोचना की। विमानों को बम से उड़ाने की धमकी मिलने का सिलसिला थम नहीं रहा। शुक्रवार को दिल्ली से लंदन जाने वाली विस्तारा की फ्लाइट यानी यूके 17 में बम से उड़ाने की धमकी मिलने के बाद उसे फ्रैंकफर्ट डाइवर्ट किया गया, जिसके बाद फ्रैंकफर्ट से फ्लाइट की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शनिवार को कर्मयोगी सप्ताह राष्ट्रीय शिक्षण सप्ताह का शुभारंभ कार्यक्रम करेंगे। इस कार्यक्रम शनिवार को राजधानी के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में आयोजित किया जाएगा। रूस के कजान शहर में 22 व 23 अक्टूबर को होने वाले ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में रूस और चीन कुछ आर्थिक मुद्दों पर सहमति बनाने का पूरा दबाव बनाए हैं, लेकिन भारत अब तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। रूस और चीन की कोशिश है कि ब्रिक्स देशों के बीच आपसी कारोबार में डॉलर की भूमिका कम करने को लेकर बड़ी सहमति बने और इस दिशा में किस तरह से आगे बढ़ा जाए इसका खाका तैयार हो। कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए Real Express.